दोस्तों आप सभी लोग अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर 5G Beta को आप एक्टिवेट कर सकते हो, अनेबल कर सकते हो कुछ ऐसे घातक न्यू खुफिया राज, न्यू खुफिया सेटिंग की मदद से, जो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। दोस्तों अगर आप सभी के मोबाइल फ़ोन में इंटरनेट बहुत ज़्यादा स्लो चला, चाहे आप कोई भी कंपनी का सिम यूज़ करता हो, इस्तेमाल करता हो, और वो सिम के अंदर इंटरनेट बहुत ज़्यादा आपका स्लो चलता है, आपने कई सारे सेटिंग भी किया होगा, कई सारे वीडियो भी देखा होगा, फिर भी आपके फोन में इंटरनेट बहुत ज्यादा स्लो चलता है, तो आज ये गलती बिल्कुल मत कीजिएगा। इस वीडियो को पूरा देखते हो ना तो कुछ ऐसे खुफिया सेटिंग के बारे में बताऊंगा जो बिल्कुल खतरनाक सेटिंग है, बिल्कुल छुपा हुआ सेटिंग है, जो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। अगर आप सभी लोग ये सेटिंग कर लेते हो ना तो आपके फोन में 5G Beta activate हो जाएगा। 5G Beta को अनेबल करके 5G की तरह जो ना इंटरनेट आपके फोन में काफी ज्यादा तेज चलेगा, जो आपको यकीन नहीं होगा। और मेरे कमेंट के अंदर thanks बोल के जाएंगे कि भाई आपने काफी कमाल का सेटिंग बताया। तो अगर आपके मोबाइल फोन में इंटरनेट काफी ज्यादा स्लो चल रहा है ना, तो आज ये गलती बिल्कुल मत कीजिएगा, इस वीडियो को पूरा देखना। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं कर लेता वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम sitare और आप देख रहे हो hoga toga YouTube चैनल। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आप सभी को बताया कि आप अपने मोबाइल फोन के अंदर 5G Beta को एक्टिवेट कर सकते, अनेबल कर सकते कुछ ऐसे घातक न्यू खुफिया सेटिंग की मदद से, जो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। अगर दोस्तों सबसे पहले जानना चाहते हो, सीखना चाहते हो, वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कीजिएगा। आज का जो वीडियो ना बिल्कुल नेक्स्ट लेवल का वीडियो बनने वाला है और लाइक करना फ्री होता है तो लाइक करके सपोर्ट कीजिएगा। ये जो लाल वाला बटन देके सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल पे क्लिक ऑल पे सेट कर दीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। और ये जो कमेंट देख रहे हैं ना, यहाँ पे आपको लिखना होगा, यहाँ पे नेट स्पीड लिखना होगा, ठीक है। और यहाँ पे 5G भी आप लिख सकते हो। तो बस ये छोटी सी काम करने के बाद दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि वो कौन सी सेटिंग है। तो सबसे पहले दोस्तों आप अपने मोबाइल के सेटिंग के अंदर जाएंगे और मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप 5G Beta को अपने मोबाइल के अंदर एक्टिवेट कर सकते हैं, वो भी पुराने से पुराने फोन के अंदर। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे SIM card and mobile networks नाम करके सेटिंग मिल जाएगा, इस सेटिंग को क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से जो है ना सेटिंग स्टार्ट हो जाता है। जो भी सेटिंग बताऊंगा बिल्कुल ध्यान से और बारीकी से समझना होगा और स्किप मत कीजिएगा वीडियो को, ठीक है। तो यहाँ पे आ गए सेटिंग के अंदर, तो यहाँ पे डबल सिम होता है, आपके फोन के अंदर डबल सिम होगा, तो आपको पहले देख लेना होगा कि क्यों कौन से सिम के अंदर आप इंटरनेट चलाते हो, तो वो सिम कार्ड को सिलेक्ट कर लेना होगा। क्योंकि मैं एक ही सिम कार्ड यूज किया हूँ तो यहाँ पे बता रहा है नो सिम कार्ड, तो मैं क्या करूंगा यहाँ पे जियो पे सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। और जैसे मैं जियो पे सिलेक्ट कर लिया, सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको सबसे पहला सेटिंग क्या करना होगा, आपको नीचे देखना यूज यहाँ पे लिखा होगा वोल्टी, तो इसको अनेबल करना है। अनेबल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस नेटवर्क टैप देख रहे हैं ना, यहाँ पे आपको नजर आता होगा, इस पे क्लिक करना होगा। और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे प्रॉफिट 5G होगा ना, इस पे क्लिक करना होगा। और जैसे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे 5G select हो चुका है। जब सबसे पहला सेटिंग यही आपको करना पड़ेगा, ठीक है, सबसे पहला सेटिंग यही करना पड़ेगा। तो सिंपल आपको बैक करके, बैक करने के बाद एक और सेटिंग आपको करना पड़ेगा, सेटिंग को चेंज करना पड़ेगा, जो मैं आपको बता देता हूं। तो एक्सेस पॉइंट नेम देख रहे हैं ना, इसको क्लिक करना होगा। जैसे कि मैंने शुरुआत में 5G को मैंने चेंज किया था, बीटा को चेंज किया था, तो जब आप बीटा को चेंज करेंगे ना, तो जो by default access point name होता है जो कंपनी वाले प्रोवाइड करते हैं ना, उसको आप डिफॉल्ट होता है उसे आपको बदलना पड़ेगा। जी हाँ, उसको चेंज करना पड़ेगा, नया बनाना पड़ेगा। तो नया बनाने के लिए आपको न्यू एपीएन देख रहे हैं ना, न्यू एपीएन के अंदर आपको जाना पड़ेगा। किसी फोन के अंदर ऊपर होता है, नीचे होता है, तो कुल मिलाकर के इस सेटिंग के अंदर आएंगे। आने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं आपको ध्यान से बता देता हूँ कि क्या क्या आपको सेटिंग करना, क्या क्या चीज़ इसके अंदर करना, ताकि आपको अच्छे से समझ जाए। जैसे कि नेम देख रहे हैं, काफ़ी सारा सेटिंग है, तो नेम के अंदर आपको क्या लिखना पड़ेगा मैं आपको ध्यान से बता देता हूँ। यहाँ पे लिखना होगा एच ए और यहाँ पे लिखना होगा एक्स ए, ठीक है। लिखने के बाद आपको स्पेस करना होगा और यहाँ पे कैपिटल में जेड लिखना होगा और यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा नाइन वन और दोस्तों यहाँ पे स्पेस करके जो ना यहाँ पे कैपिटल में आपको बीटा लिखना होगा, बी लिखना होगा, ठीक है, कैपिटल और उसके बाद स्मॉल। तो बीटा लिखने के बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना होगा। तो ये पहला सेटिंग मैंने कर लिया, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एपीएन के अंदर आता हूँ। तो एपीएन के अंदर आपको क्या लिखना पड़ेगा, जो भी आप कंपनी का सिम यूज़ करते, वी आई यूज़ करते, जियो यूज़ करते, एयरटेल यूज़ करते ना, तो उस सिम, सिम का नाम, नाम यहाँ पे डाल देना होगा। जैसे कि जियो यहाँ पे यूज़ करता हूँ तो यहाँ पे क्या लिखना होगा, 5G यहाँ पे लिख दूंगा, ठीक है। और ये कैपिटल में होना चाहिए और यहाँ पे आपको स्पेस होना चाहिए, मतलब जियो लिख करके फिर से आपको स्पेस करके ओके पे क्लिक कर देना होगा। और जैसे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको नीचे जाएंगे ना तो यहाँ पे प्रॉक्सी में आपको कुछ भी नहीं करना, पोर्ट में भी कुछ भी नहीं करना, यूजर नेम में आपको डालना पड़ेगा। तो यूजर नेम में क्या डालना पड़ेगा, तो स्मॉल लेटर में एच ई एक्स यहाँ पे लिखना पड़ेगा। लिखने के बाद आपको डॉट लिखना पड़ेगा और यहाँ पे आपको नाइन जीरो लिख देता हूँ, ठीक है। नाइन जीरो लिख करके स्लैश डाल देता हूँ, ठीक है। स्लैश डालने के बाद जो भी सिम कार्ड का यूज करते कंपनी का नाम है वो सिम कार्ड यहाँ पे स्मॉल लेटर में यहाँ पे लिख देना होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, ध्यान से दिखना होगा कोड, जैसे कि H E X dot nine zero slash Jio लिख देना होगा, यानी कि जो भी कंपनी का सिम यूज करते हो उस कंपनी का नाम डाल देना जो भी आप यूज करते हो, ठीक है। ओके पे क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद पासवर्ड में भी कुछ भी नहीं डालना। सर्वर, सर्वर के अंदर तो डालना काफी जरूरी है और काफी इंपॉर्टेंट है, जो आपके फोन के अंदर 5G Beta को एक्टिवेट करने में काफी ज्यादा हेल्प करेगा, मदद करेगा, ताकि आप 5G की तरह इंटरनेट स्पीड आपको मिल सके, इतना ज्यादा तेज स्पीड मिलेगा। ये सेटिंग को चेंज करने के बाद मेरे कॉमेंट के अंदर आप thanks बोल के जाएंगे। ये दो हज़ार बाईस का सबसे खतरनाक सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूं। तो यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा, डब्ल्यू डब्ल्यू, ठीक है, ये जो भी लिख रहा हूँ डॉट, और यहाँ पे लिखना होगा कैपिटल में G W G L E Google dot com यहाँ पे लिख देना होगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। लिखने के बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना होगा। तो जैसे कि सर्वर में क्या लिखा W dot Google dot com, तो इसको लिख करके आपको ओके पे क्लिक कर देना। और यहाँ पे एम सी सी एस कुछ भी नहीं निकला, एम सी सी प्रोजेक्ट से कुछ भी नहीं निकला, पोर्ट में भी कुछ भी नहीं निकला। और ये जो एरिया कोड है, जैसे कि एम ऑटोमेटिक डिफॉल्ट ही आता है, तो इसको छेड़छाड़ करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे आपको नीचे जाएंगे ना तो यहाँ पे नजर आता है ऑथराइजेशन टाइप आपको नजर आता होगा, तो इस पे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे नन होगा। तो आपको क्या लिखना पड़ेगा, नीचे देखेंगे ना यहाँ पी ए पी और यहाँ पे सी एच ए पी यहाँ पे नजर आता होगा, तो इसको सिलेक्ट करना होगा। दोनों एक साथ को आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे कि आप देख रहे हैं थोड़ा ऑथराइजेशन टाइप के अंदर, तो ये नीचे वाला सेटिंग को ऑन कर देना होगा। तो जैसे आप नीचे वाला सेटिंग को एक्टिवेट कर देने के बाद आपको नीचे जाना होगा, एपीएन टैप है, तो एपीएन टैप पे आपको क्या करना पड़ेगा, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगा, इसको डिफॉल्ट ही रहना है। और यहाँ पे नीचे में आएंगे ना तो यहाँ पे एपीएन प्रोटोकॉल आपको नजर आता होगा, इस पे क्लिक करके और यहाँ पे देखिएगा I P V four, I P V six, किसी किसी फ़ोन के अंदर ऊपर में सिलेक्ट होता है और किसी किसी फ़ोन के अंदर नीचे में सिलेक्ट होगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको देख सकते हैं यहाँ पे चेंज करना होगा, क्योंकि बाय डिफॉल्ट मेरे मोबाइल के अंदर सेटिंग हो चुका था। तो इसको सिलेक्ट करने के बाद एपीएन रोमिंग प्रोटोकॉल होगा, इसको भी आपको नीचे से टिक कर देना होगा। I P V four, I P V six यहाँ पे नजर आएगा, इसको सिलेक्ट कर देना होगा। सिलेक्ट करने के बाद आपको नीचे जाना होगा। नीचे जाने के बाद एक और सेटिंग को आपको चेंज करना पड़ेगा, बदलना पड़ेगा, बैरियर, ठीक है। बैरियर पे आपको क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे आपको अनसर्टिफाइड होगा, तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे अनटिक कर देना होगा। टिक अनटिक करने के बाद उस यहाँ पे एल टी है, एल टी को सिलेक्ट करना होगा, क्योंकि 99% Android फ़ोन के अंदर एल टी सपोर्ट आ चुका और बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं, क्योंकि किसी फ़ोन के अंदर टेन अपडेट आ चुका, अनेबल अपडेट आ चुका, बहुत सारा चीज़ हो गया, तो वो वोल्टेज सपोर्ट मिलता है सभी फ़ोन के अंदर, कुल मिलाकर के मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको जो है ना एल टी आपको सम, यहाँ पे आपको सपोर्ट करना होगा। जैसे कि देख रहे हैं यहाँ पहला भी सेटिंग किया था शुरुआत में, आपने ध्यान से देखा होगा था, तो यहाँ पे आपको एल टी सिलेक्ट करके जो है ना आपको ओके पे क्लिक कर देना होगा। और जैसे ओके पे क्लिक करने के सारा का सारा सेटिंग मैंने यहाँ पे कर दिया हूँ, और आप वीडियो को दोबारा देख करके आप ये सेटिंग कर सकते हो, बीटा वाला सेटिंग कर सकते हो, 5G Beta को सेटिंग कर सकते हो। तो यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सेव करने के लिए आपको मोर ऑप्शन में जाएंगे तो किसी फ़ोन के अंदर ऊपर में थ्री डॉट होता है, तो यहाँ से भी आप सेव कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं सेव कर लेता हूँ। और जैसे सेव करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ सेकंड के अंदर आपको यूजर आईडी यहाँ पे आपको दिखने को मिल जाएगा। तो जैसे कि मैं यहाँ पे बैक करता हूँ, बैक करने के बाद दोबारा मैं क्या करूंगा, एक्सेस पॉइंट नेम के अंदर जाता हूँ। जाने के बाद गाइस बूम गाइस फाइनली यहाँ पे आ चुका है। जैसे कि आप देख रहे हैं एक यूजर नेम। तो आपको बीटा वाला जो 5G मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया ना, तो इसको सिलेक्ट करना होगा। जैसे सिलेक्ट करने के बाद एक बार क्या करना होगा, मोबाइल को स्विच ऑफ कर लेना होगा, ठीक है। जैसे स्विच ऑफ करने के बाद ऑन करोगे ना तो आपके फ़ोन के अंदर हंड्रेड वन परसेंट जो है ना 5G Beta एक्टिवेट हो जाएगा, अनेबल हो जाएगा। और आपके फ़ोन के अंदर जो पहले इंटरनेट स्लो मिलता था ना, उससे इतना ज़्यादा गुना बेहतर हो जाएगा, इतना ज़्यादा स्पीड चलेगा जो आपको कोई और सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं, कोई और वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। और ये फाइनल डिसीजन है जो मैंने आपको 2022 का सबसे खतरनाक सेटिंग मैंने आपको बताया, और इसके अलावा कोई भी सेटिंग आपके फ़ोन के अंदर काम नहीं करेगा। ये सेटिंग कर लिए तो आपको 5G Beta activate हो जाएगा। 5G Beta activate होने के बाद 5G की तरह इंटरनेट स्पीड आपके फ़ोन के अंदर मिलेगा, काफ़ी ज़्यादा तेज मिलेगा, ठीक है। तो यही था छोटी सी वीडियो, छोटी सी इंफॉर्मेशन जो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया हूं कि कैसे आप इंटरनेट को स्पीड ले सकते हो। तो उम्मीद करता हूं कि आज का जो वीडियो ना काफ़ी इंटरेस्टिंग, बहुत ही कमाल के होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी ना, वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप इस चैनल में पहली बार हो ना तो लाल वाला बटन देख रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल पे ऑल प्रेस कर देना, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे दूसरे वीडियो में, अपने ख्याल लेकर, take care and good bye.